नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप MP ग्रेड वर्ग वन की तैयारी कर रहे हैं इंग्लिश सब्जेक्ट से तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ते हैं, ठीक है, या आप नाइन्थ में आने वाले हैं तो भी आप इस वीडियो को देखिएगा। तो दोस्तों, हम इसमें जो बात करेंगे द रोड नॉट टेकन की बात करेंगे। ये एक पोएम है जिसको लिखा है ROBERT FROST ने। यहाँ पर देखिए, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है, मैं आपको पहले वो बताता हूँ, उसके बाद में जो हमारे एम सी क्यू एस हैं मैं उनको शुरू करूँगा। ठीक है, तो चलो दोस्तों देखते हैं। सबसे पहली बात देखो, ये जो पोएम है ना, ये एक नैरेटिव पोएम है। कैसी पोएम है? N A double R A T I V E, ये एक नैरेटिव पोएम है भाई। ठीक है, पहली बात तो ये, it is a narrative poem. और देखिए, सबसे पहली बार जब ये पब्लिश होती है तो याद रखेंगे भाई, पहले ना फर्स्ट टाइम जो पब्लिश होती है वो 1915 में पब्लिश होती है। ठीक है, और जब 1915 में पब्लिश होती है ना, तो ये पब्लिश होती है आपकी ROBERT FROST के द्वारा है। ठीक है, तो ये पब्लिश होती है द अटलांटिक मंथली में, द अटलांटिक मंथली में, the Atlantic A T A T L A N T I C, the Atlantic monthly magazine है ये, उसमें पब्लिश होती है। और 1916 में दोबारा पब्लिश होती है, तो 1960 में दोबारा पब्लिश होगी। और जब ये दूसरी बार पब्लिश होगी ना, तो देखिए जब ये पब्लिश होती है, आपका एक ROBERT FROST के द्वारा एक कलेक्शन आता है जिसका नाम है माउंटेन इंटरवल। ठीक है भाई, M O U N T A I N, mountain interval, I N T E R V A L. तो आपको ये भी याद रखना है। तो 1916 में पब्लिश होगी, तो ये होगी माउंटेन इंटरवल, इंटरवल में जो एक कलेक्शन है, और वो किसका कलेक्शन है, तो ROBERT FROST का कलेक्शन है भाई। ठीक है, ये हमने यहाँ पे 3 से 4 चीज़ें जानी है। अब मैं बात करता हूँ इसकी जो मतलब क्या बोलेंगे उसको यार, जो राइम स्कीम है। ठीक है, राइम स्कीम क्या है इसकी देखिएगा, ए बी, ठीक है, इसकी राइम स्कीम है, आर राइम स्कीम है लिखता हूँ मैं, ए बी, ए ए और बी, ये इसकी राइम स्कीम है। तो देखो यहाँ पे 3 से 4 पॉइंट मैंने आपको एक्स्ट्रा बताए हैं जो इसमें अंदर नहीं है, तो आप उनको नोट डाउन कीजिएगा। भाई देखो, मुझे बहुत ज़्यादा इस तरह की वीडियोस बनाने का अनुभव नहीं है, so I am trying my best to help you. मैं आपकी कोशिश कर रहा हूँ हेल्प करने की। हाँ, आपको वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों को भी भेजिएगा। इतना ही मुझे कहना है और इसके अलावा कुछ नहीं। ठीक है भाई, बाकी आपके साथ मैं भी तैयारी कर रहा हूँ इस एग्ज़ाम की, मेरा भी एग्ज़ाम है ये, तो लेट्स सी कि क्या करते हैं हम आगे। अच्छा ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे अपने क्वेश्चंस। देखो भाई, वीडियो लेंदी है, शॉर्ट है, इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए आपको, आपको पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। देखिए, आप वीडियो में बने रहेंगे तो आप कुछ सीख के जाएँगे, छोड़ के जाएँगे बीच में तो कोई फ़ायदा नहीं होता है। ठीक है, चलो देखते हैं यहाँ पे। अब जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो यहाँ से शुरू होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, who is the poet of this poem. सबसे पहला क्वेश्चन है, इस पोएम के जो पोइट हैं वो कौन है? तो भाई सभी जानते हैं ROBERT FROST हैं। कौन है? ROBERT FROST है। आप अरे यार, यस, ROBERT FROST इसके पोएट हैं, ठीक है। और देखिए आपको एक चीज़ और याद रखनी है जो मुझे मतलब मेरे माइंड में क्लिक कर रहा है वो, ठीक है, मेरे माइंड में क्लिक कर रहा है। देखिए ROBERT FROST को ना 4 टाइम्स पुलित्जर प्राइज मिला है। क्या मिला इनको? 4 टाइम्स पुलित्जर प्राइज मिला है इनको, 4 टाइम्स मिला है। तो जानते हो वो कब कब मिला है? अगर आप नहीं जानते तो भाई नोट डाउन कर लो, डायरी लेकर बैठा करो यार, ठीक है। अपनी जो नोटबुक होती है उसको लेकर बैठा करो। और अगर कई बार ऐसा होता नहीं है तो फिर आप वीडियो को 2-3 बार जरूर सुने, तो आपको वैसे भी याद हो जाएगा। देखो ये मेरे माइंड में है, मुझे पहले से याद है। तो देखो सबसे पहले इनको मिलता है 1924 में, ठीक है, 1924 में मिलता है। फिर मिलता है 1931 में, ठीक है, और फिर मिलता है 1937 में, और फिर इकतालीस तिहत्तर, फिर मिलता है 1943 में। तो भाई इनको ये 4 डेट्स हैं जब इनको मिलता है पुलित्जर प्राइज, ठीक है भाई। तो आप ये नोट डाउन कर लेना। ये ROBERT FROST हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ की डीओबी की बात करें तो हम सभी जानते हैं, तो 1870 में इनका जन्म होता है और 1880 में इनकी होती है, नहीं एक मिनट यार, 1770 80 नहीं है यार, गलत हो गया, ठीक है। 1770 में इनका क्या होता है, जन्म होता है, मैं कंफ्यूज हो गया यार। 1770 में इनका जन्म होता है और 1850 में, 1850 में इनकी डेथ होगी। ये मुझे क्या याद आ गया 18। अब देखो यहाँ पे कुछ और भी जान लीजिएगा। 1770 में इनका जन्म होता है और 1850 में इनकी डेथ होती है। अब देखो 1850 में और क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। 1850 में और क्या होता है, देखो आपको याद रखना है 1843 में, 1843 में, अ, विलियम वर्ड्सवर्थ को चुना गया था, ठीक है, यानी कि इनको एक उपाधि दी गई थी, इन, ठीक है, इनको पोइट लॉरिएट चुना गया था, पोइट लॉरिएट की उपाधि इनको दी गई थी 1843 में। 1843 में और क्या होता है, 1843 में ना रॉबर्ट सदे की डेथ हो जाती है। रॉबर्ट सदे की डेथ के बाद में विलियम वर्ड्सवर्थ को चुना गया था। तो 1843 से 1850 तक, ठीक है, 1850 तक ये रहे थे पोइट लॉरिएट ऑफ इंग्लैंड, ठीक है भाई, ये याद रखेंगे। अब 1850 के बाद क्या मैं आपको वो बताता हूँ। 1850 से 1892 तक आपने नाम सुना होगा अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन का, ठीक है, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन का। तो देखिए इस टाइम से इस टाइम तक रहे थे पोइट लॉरिएट कौन, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन, ठीक है भाई, ये भी आप याद रखेंगे। अब देखो और चीजें आप जानो, आप 1850 में क्या होता है, रॉबर्ट फ्रो, अ, ये क्या बोलते हैं, मतलब विलियम वर्ड्सवर्थ का एक बहुत अच्छा वर्क है जो मोस्ट ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है, जिसका नाम है द प्रेल्यूड, वो पब्लिश होता है, होता है। और देखिए 2 से 3 इंसिडेंट इनके साथ भी हैं अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के साथ में, हम उनको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे सिलेबस में वो है ही नहीं। तो भाई हमने यहाँ पे जाना who is the poet of this poem, कौन है भाई, तो ROBERT FROST है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 पे आ जाओ। Yes, what does the poem speak about, ये जो पोएम है किस बारे में बात करती है, about the plight of roads, about the people, about to roads, about the choices made by people. तो देखो भाई ऐसा कुछ भी इसमें मेंशन नहीं है, मतलब मेंशन तो बहुत कुछ है, but about the plight of roads, road के बारे में देखो रोड का एक रेफरेंस है, अबाउट द पीपल लोगों की बात भी नहीं है, अबाउट द रोड्स नहीं, about the choices made by people. देखिए रोड्स का जिक्र करते हुए हमें पोइट यहाँ पे कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको अगर कुछ डिसीजंस लेने हैं तो आपको किस तरह से लेने हैं, क्या आपको सोचना है। तो देखिए जो भी हम अपनी चॉइस करते हैं, जो भी हमारी चॉइसेज होती हैं, ठीक है, जो हम चुनाव करते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं, about the choices made by people, जो लोग अपनी चॉइस करते हैं, जो अपना कुछ चुनते हैं उससे, क्योंकि देखो आप जैसा चुनेंगे वो वैसा ही आपको परिणाम देने वाला है। आप अच्छी चॉइस है, आप अच्छा चुनते हैं, चीज़ों को ध्यान में रख के चुनते हैं तो आप कुछ अच्छा करेंगे, और अगर आपने कुछ गलत चुन लिया है तो आपको उसको परिणाम भी भुगतना पड़ेगा। तो यहाँ पे आंसर भाई होगा इसका डी, ठीक है। आगे आ जाओ नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर थ्री है, what do the road signify in the poem. ठीक है, जो रोड है वो क्या सिग्निफाई करती है? The path और choice that was left और was not chosen to tread. Tread क्या होती है भाई? चाल होती है, मतलब चलने के लिए। ट्रेड क्या होती है? चाल होती है ना, मतलब ये चलने के लिए। हाँ, what do the road signify in the poem? The path और choice that was left और was not chosen to tread, the pathway, pathway on the road side, a road with two turns. देखिए टू टर्न्स तो है उसमें दे रखा है वो सब कुछ, बट यहाँ पे जो हम बात करेंगे ना, यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है द पाथ और चॉइस, मतलब वो रास्ता या वो चॉइस या वो सिलेक्शन दैट वाज लेफ्ट, जिसको छोड़ दिया है, was not chosen to tread, मतलब जिस पे पोइट ने चलने का नहीं सोचा है, उसकी बात की गई है इसमें। मतलब वही है ना, हम हमारे सामने कई बार हम डिलेमा में होते हैं, परेशानी में होते हैं, सोचते हैं कि यार ये करें या वो करें, ठीक है ना, हम इस तरह के डिलेमा में होते हैं, और जब हम चुन लेते हैं तो फिर ये भी होता है कि उसको मैंने छोड़ दिया, ठीक है। अगर आपने सही डिसीजन लिया है तो फिर आपको उस पर कभी भी रिग्रेशन नहीं होगा। चलो भाई क्वेश्चन नंबर फोर पे आओ। Which thing decides a person's future according to this poem. ठीक है, which thing decides a person's future according to this poem. देखिए एक इस पोएम के अनुसार जो किसी व्यक्ति का जो भविष्य है, ठीक है, वो क्या डिसाइड करता है, तो देखते हैं। The path one chooses to walk, the path one leaves behind, the regrets, the success. अब देखो इसमें सोचने वाली बात है। अब देखिए the path one chooses to walk, मतलब वही आप जो करने का सोचोगे वही ना भाई, जो आपने रास्ता चलने के लिए चुना है, यार ये कैसे हो रहा है, हाँ, जो रास्ता आपने चलने के लिए सोचा है, ठीक है, वही तो आपके फ्यूचर के बारे में कुछ अच्छा, मतलब उसी से आपके फ्यूचर का पता लगेगा कि आप क्या करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे the path one chooses to walk, मतलब जो आपने निर्णय लिया है उसके बारे में बात की जा रही है। चलो तो यहाँ पे फर्स्ट का फोर्थ का ही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाई देखो कुछ लोग कह रहे हैं कि यार पीडीएफ के लिए, भाई देखो उसमें ना पीडीएफ पता नहीं यार कैसे शो नहीं हो, मतलब शेयर नहीं हो पा रही है, ठीक है। मैंने उसमें पीडीएफ शेयर करने की कोशिश की, बट जो मेरा Telegram channel है, बट मैं उसमें ना अगर पीडीएफ नहीं कर पाया तो यार मैं आपको फोटो शेयर करूंगा, ठीक है भाई, मैं फोटोज आपको शेयर करूंगा। और देखिए Telegram चैनल का लिंक है, कुछ लोगों ने कहा था कि हम जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो भाई देखो उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर वो नहीं काम कर रहा है, पता नहीं यार थोड़ा मैं टेक्निकली कम जानता हूँ चीज़ों को, अगर वो भी काम नहीं कर रहा है ना तो भाई एक काम करना सिंपल यार, उसमें आप सर्च करना जा करके इंग्लिश लिटरेचर हेल्पर्स, ठीक है, बिल्कुल सेम इसी नाम से मैंने बनाया हुआ है, तो आपको वहाँ मिल जाएगा। आपको वहाँ पर और भी बहुत सारी pdfs मिलेंगी जो वहाँ पर ऑलरेडी मैंने अपलोड करके रखी हैं, ठीक है, और भी अच्छे पोस्ट हैं, अच्छे मैसेजेस हैं जो आपके काम के हैं। मैं उसमें बहुत ज़्यादा फालतू की चीज़ें कभी नहीं करता, काम की चीज़ें भेजता हूँ जब भी मुझे टाइम होता है, तो भाई उसको ज्वाइन कर लीजिएगा आप, ठीक है। चलो, what is the message of this poem, इस पोएम का, इस पोएम का जो मैसेज है क्या है? Be wise while choosing and taking decisions, two roads are confusing, road is nothing but a pathway या ऑल। भाई सीधी सी बात है, देखो ये सब ऑप्शन बेकार है, ठीक है, ये देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है सही। Be wise while choosing and taking decisions, जब भी आप निर्णय ले रहे हो ना तो उस समय समझदार बनो, उस समय अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करो, बी वाइज, ठीक है। तो मतलब चूज करते समय कोई भी वस्तु या कोई भी डिसीजंस आप कुछ चूज कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं, तो उस समय ध्यान दो, चीज़ों को ध्यानपूर्वक सेलेक्ट करना है आपको, जिससे कि बाद में आपको पछतावा ना हो। तो आंसर इसका ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं अब। Why is the poet asking to be wise while choosing a pathway? अब देखिए जो पोइट है वो हमसे क्यों कह रहा है, मतलब जब हम कोई भी चॉइस कर रहे हैं, सिलेक्शन कर रहे हैं किसी भी चीज़ का, किसी भी रास्ते का या किसी भी, ठीक है, जो हमारे, जो हमारे काम आने वाला है, ठीक है, तो उसके लिए वो कह रहा है कि उस समय ना आप वाइज रहो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन देखते हैं, because there is no going back option, क्योंकि कोई भी वापस जाने का रास्ता नहीं है। Because it is the only one road, क्योंकि यही एक रास्ता है। Because it is one sided road, तो भाई देखो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, तो इसका आंसर भाई होगा A, because there is no going back option, क्योंकि यार जब आपने कोई काम चुन लिया ना, आपने कोई भी रास्ता चुन लिया, आपने कोई भी डिसीजन ले लिया, तो उस पर वापस जाना बहुत आसान नहीं होता है, ठीक है। और देखिए ये एक अच्छी हैबिट भी नहीं है कि आपने पहले चार दिन ये किया फिर आपने वो किया तो कुछ भी नहीं हुआ। यार आपको एक तरफ ही डेडिकेट होना पड़ेगा, आपको मन बनाना पड़ेगा। अब देखिए जो हमारी पोएम है, हमने इसको पढ़ा है ध्यान से, तो हमने भी इसमें क्या देखा, पोइट ने भी बहुत सोच समझ के अपना एक रास्ते का चयन किया है, उसने उस रास्ते को चुना है जो बहुत कम लोगों के द्वारा चला गया है, उस पर जो ग्रास है वो भी हरी भरी है, वो भी ठीक है, उसको भी कुचला नहीं गया है, मतलब उसने सोच समझ के किया है ऐसा, और वो अंत तक उसी पे चला है। तो हमें भी यही करना है, because there is no going back option, कि हमारे पास ये ऑप्शन है, हमें इसी को सिलेक्ट करना है बस। तो आंसर भाई इसका होगा सिक्स का ए। और यार देखो जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आ रहा हूँ, तो भाई कमेंट करना मत भूला करो यार, एक प्यारा सा, तो मुझे भी अच्छा लगता है। एक वीडियो मैंने कल डाली थी और एक मैं मतलब एक वीडियो मैंने आज मॉर्निंग में डाली थी, सुबह वाली वीडियो देखी होगी आपने, उसमें उसमें हमारे यहाँ मॉर्निंग में आरती बजती है, मतलब गाँव का मंदिर होता है, तो I belong from a village, मैं एक गाँव से बिलोंग करता हूँ, एक गाँव से हूँ मैं, तो उसमें वो आपको आवाज़ भी आ रही होगी, ठीक है। तो एक वीडियो मैं दूसरी बना रहा हूँ जो आपको कल मिल जाएगी मॉर्निंग में। और हम यहाँ पे जितने भी हमारा एमपी ग्रेड का सिलेबस है उसके जितने भी एम सी क्यू एस हम सब उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है भाई। चलो, लेकिन हाँ यार देखो इनको शेयर करना, कमेंट वमेंट करना मत भूला करो भाई, देखो थोड़ा सा, ठीक है ना।
What does diverge mean? अब देखिए डाइवर्ज मीन क्या होता है, डाइवर्ज का मतलब क्या होता है आप सभी जानते हैं, डाइवर्ज का मतलब होता है बटना, ठीक है। To be separated and taking a different turn, to be torn, torn तो बिल्कुल नहीं होगा, टू ब्रेक तोड़ना भी नहीं होता, ऑल कैसे हो जाएगा जब तीनों नहीं है तो। To be separated and taking a different turn, देखिए अलग होना, ठीक है, and taking a different turn, एक अलग मोड़ लेना। तो देखो सेवन का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सेवन का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नंबर एट पे आओ, Why was the poet able to travel one road only? अब देखिए पोइट सिर्फ एक रास्ते पर ही क्यों चलना चाहता था या एक रास्ते पर ही क्यों चल सकता था, उसकी वजह है because he had to walk alone, क्योंकि उसको अकेला चलना है। Because he had no vehicle, उसके पास कोई वाहन नहीं है। Because he was one person, क्योंकि वो एक था या ऑल। अब देखो सीधी सी बात है यार, ठीक है। अब यहाँ पे because he, he had to walk alone, क्योंकि उसको अकेला चलना था, ऐसा कुछ भी नहीं है mention. Because he had no vehicle, यार वाहन की तो बात ही नहीं है उसमें कुछ। Because he was one person, हाँ ये बात ठीक है, बाकी अकेला था। अब अकेला व्यक्ति एक बार में एक ही काम करेगा, दो तो नहीं कर पाएगा, ठीक है, ऑल तो हो नहीं सकता फिर। तो एट का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what does yellow wood mean? अब देखिए येलो वुड का मीन क्या होता है, इसको देखते हैं। येलो वुड का मीन क्या होता है, फॉलिंग लीव्स, हाँ येलो वुड ठीक है भाई, घना जंगल है, ठीक है, और वहाँ पे जो फॉलिंग लीव्स पत्तियाँ गिरती हैं, ठीक है, बट देखते हैं आगे। Forest with yellow leaves in the autumn season, हाँ ये भी ठीक है भाई। देखो जो पेड़ों के जो पत्ते होते हैं वो और मतलब कि येलो हो जाते हैं, ठीक है, क्या हो जाते हैं वो, येलो हो जाते हैं। कब होते हैं वो, ऑटम सीजन में होते हैं, यानी कि जब पतझड़ का मौसम आता है। वुड येलो इन कलर, अरे नहीं यार ये तो नहीं होता, ठीक है, और नन नहीं। तो देखो यहाँ पे ना फॉलिंग लीव्स होता है, ऑटम सीजन में ही होता है, बट यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है वो बी है, forest with yellow leaves in the autumn season, यहाँ पे ऑटम सीजन की बात की गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, What do yellow woods represent? अब देखिए जो येलो वुड्स है वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं, वो पीपल को प्रेजेंट करते हैं, ओल्डर पीपल को प्रेजेंट करते हैं, पोइट्स को करते हैं, या फिर चॉइस को करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा जो पीपल लोगों को नहीं करते हैं, लोगों को नहीं करते हैं, ओल्डर पीपल को करते हैं। देखो येलो वुड्स का मतलब यह है, ठीक है, जो येलो वुड्स हैं यानी कि जो उन पे पत्ते हैं वो क्या है, वो येलो हो गए हैं, and they are about to fall, और वो जल्द ही गिरने वाले हैं, ठीक है, क्या होने वाले हैं, वो जल्द ही गिरने वाले हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर वो ग्रीन वुड्स की बात करेंगे तो मतलब जो वन है या फिर जो जंगल है वो हरा भरा है, मतलब कि यंग है, तो यहाँ पे ओल्डर पीपल की बात कर रहे हैं, ठीक है, ओल्डर पीपल की बात कर रहे हैं। पोइट्स की बात बिल्कुल नहीं है, चॉइस की बात बिल्कुल नहीं है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, Why was the poet looking at the path? अब देखिए जो पोइट है वो रास्ते पे क्या देख रहा है, ठीक है, रास्ते पे वो क्यों देख रहा है यार, ये क्या हो गया, ठीक है, अभी देखते हैं। To decide whether it was suitable for him, मतलब वो ये निश्चय कर रहा है, ये निर्णय ले रहा है कि क्या इस पर चलना सही है। To see how long it was, कि कितना लंबा है। टू चेक द रोड, रास्ते को चेक कर रहा है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, to see how long it was, ऐसी तो कोई बात उसमें मेंशन नहीं है कि रास्ता कितना लंबा है या लंबा रास्ता तो मैं उस पर नहीं जाऊँगा, छोटा है तो ही जाऊँगा, ऐसा उसमें कुछ भी मेंशन नहीं है, राइट। हाँ, to check the road, road को चेक करा ये भी नहीं है, ठीक है, और नन, तो फिर भाई हमारा ऑप्शन क्या होगा, ए होगा। To decide whether it was suitable for him, मतलब वो ये निर्णय ले रहा है कि इस पर चलना सही है, तो ऑप्शन नंबर ए ठीक है। अब नंबर ट्वेल्व आ गए हैं, नंबर ट्वेल्व पे देखते हैं। What does poet's long stare at the path signify. अब देखिए पोइट्स लॉन्ग स्टेयर, अब पोइट ना देखो वहाँ पे ना रास्ते पे बहुत देर के लिए दिख रहा है, ठीक है, मतलब काफ़ी लंबे समय से उस पर दिख रहा है, उस पर निर्णय लेने की वो कोशिश कर रहा है लाइक that. तो मतलब ये क्या सिग्निफाई करता है, the time taken by people to decide and making a choice, poet loves nature, idle, idling away of time या रिलैक्सेशन ऑफ आवर्स। देखिए पोइट लव्स नेचर, वो नेचर को लव करता है, ऐसा मेंशन नहीं है। आइडलिंग अवे ऑफ टाइम, समय काट रहा है, ऐसा भी कहीं नहीं है। रिलैक्सेशन आवर, वो उसके लिए बड़े अच्छे घंटे हैं, वो भी नहीं है। हाँ ये ठीक है। At the time taken by people to decide and making choice. देखिए जब भी आप कोई निर्णय लेते हैं तो निर्णय लेते समय आप समय लीजिएगा और वाइजली निर्णय लीजिएगा, जिससे कि आपको रिग्रेट ना करना पड़े। तो उसको भी पता है कि यहाँ पे दो रास्ते हैं, मुझे एक रास्ते पे चलना है, और जब मैं एक रास्ते पे चला जाऊँगा ना आगे, जब मैं एक रास्ते पे जाऊँगा तो उस पर वापस आना इतना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, वापस नहीं हुआ जा सकता उससे किसी भी हाल में। तो इसलिए वो कह रहा है कि मैं पहले ही अच्छे निर्णय लूँगा। अभी आप देखो, आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी तो कुछ सोच के तैयारी कर रहे हैं ना। अब आपका एग्जाम आ गया है, एग्जाम की डेट आ गई है, तो अब ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हम दूसरे एग्जाम की तैयारी करने लग जाएं। नहीं भाई, अब तो यही है और यही हमें करना है, ठीक है ना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि नहीं अब इस, मैं इंग्लिश से एग्जाम नहीं दूंगा, मैं तो साइंस से दूंगा या मैं तो मैथ से दूंगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और देखिए जब आप एक चॉइस कर लेते हैं, एक कोई भी निर्णय ले लेते हैं, तो बेहतर यही होता है। तो पॉइंट भी हमें यही बता रहे हैं। तो भाई ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो ई होगा, ठीक है। थर्टीन पे आ जाओ। What does grassy mean in the poem. देखिए जो ग्रासी है, ग्रासी का मतलब क्या है, what does grassy mean in the poem, poem में जो ग्रासी वर्ड है इसका मतलब क्या है, तो देखो यहाँ पे घास की बात कर रहे हैं वो, ठीक है। The road which is not used by anyone, the comfortable road, the road with all the luxuries, well built road. देखो वेल बिल्ट का मतलब कुछ नहीं है, ठीक है। वेल बिल्ट होगी तो यार पक्की होगी तो ठीक है, तो फिर क्या होगा उसमें, सीधी सी बात है, उस पर घास ही नहीं होने की, तो वो कच्चा रास्ता है ना। देखो the road which is not used by anyone, ये बात बिल्कुल ठीक है, मतलब वो रास्ता जिसको लोगों ने नहीं चुना है, जिस पर लोग ज़्यादा नहीं चले, ये उसकी बात कर रहे हैं। अब उस पर ज़्यादा नहीं चले कैसे हमें पता लग रहा है, भाई रास्तों पे घास हो जाती है, अब घास हो जाएगी तो आप उस पर निकलेंगे, वहाँ से कुछ वाहन से निकलेंगे तो वो घास कुचल जाएगी ना। अब वहाँ पे निकला ही नहीं है कोई तो घास कैसे कुचलेगी। तो यहाँ पे पता लग रहा है कि उस रोड को ना लेस ट्रेवल किया गया है, उसको उस पर लोग कम गए हैं, वो रास्ता कम चलता है, ठीक है, मतलब रास्ता नहीं चलता, हम कम चलते हैं उस रास्ते पे।
तो द कंफर्टेबल और कंफर्टेबल कोई मतलब नहीं है भाई, लग्जरी का कोई मतलब ही नहीं है, तो आंसर होगा ए, ठीक है भाई। मैंने आपको कैसे ये क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए हैं मुझे बताइएगा कमेंट करके, ठीक है, मुझे आपके कमेंट का इंतजार है, ठीक है भाई। और आगे जो नेक्स्ट वीडियो हो वो किस पोएम को लेकर के हो वो भी बताना मुझे, ठीक है। चलो, where does the poet find himself, where does the poet find himself, ठीक है, वो अपने आप को कहाँ पाता है? ऑन द रोड पे पाता है, ऑन अ बस में पाता है, ऑन अ मडी रोड में पाता है, ऑन अ फोर्क में पाता है। देखो रोड यार, रोड का जिक्र क्या है, वो रोड पे पाता नहीं है, ठीक है। ऑन अ बस, बस का कोई मतलब ही नहीं है, कोई जिक्र ही नहीं है। ऑन अ मडी रोड, इसका भी जिक्र नहीं है उसमें, रोड है, मडी रोड का जिक्र नहीं है। हाँ, ऑन अ फोर्क का मतलब है इसमें। अब देखो ऑन अ फोर्क होता क्या है, ऑन अ फोर्क ये आपका सही ऑप्शन है, पहली बात तो ये ध्यान रखो। और ऑन अ फोर्क पता है क्या है, ये एक ऐसी जगह होती है जहाँ से ना दो रोड डाइवर्ज होते हैं, तो ऑन अ फोर्क है वो अपने अपने आप को ऑन अ फोर्क पे पाता है, मतलब एक ऐसी जगह जहाँ से कोई भी चीज़ दो जगह को बढ़ जाती है, दो रास्तों को बढ़ जाती है। तो यहाँ पे ये आपका सही है आंसर डी वाला। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर जाओ भाई। What shows that the road has not been used by many people. अब देखो यहाँ पे कैसे हमें पता लगता है कि जो वो रास्ता है उसको बहुत ज़्यादा लोगों ने यूज नहीं किया है। देखो the green and untrampled grass on it, the mud on it, the broken stones on it, all. देखो यहाँ पे देखते हैं हम ऑप्शन क्या है। पहला है the green and untrampled grass, मतलब हरी और बिना कुचली हुई घास, जो उस रास्ते पर हरी हरी भरी और बिना कुचली हुई घास है, ठीक है, ये ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। द मड ऑन इट, उसके ऊपर जो मिट्टी है यार उसमें तो ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है, ठीक है। और the broken stones on it, उस पर जो टूटे पत्थर हैं ऐसा भी कुछ मेंशन नहीं है। और जब ये दो गलत हो गए हैं तो ऑल तो होने का मतलब ही नहीं है। तो भाई यही इसका आंसर ठीक है, the green and untrampled grass on it, यही इसका आंसर ठीक है। आगे आओ भाई, what does the choice of road signify. देखिए चॉइस ऑफ रोड क्या सिग्निफाई करती है, यार ये क्या हो जाता है बार बार, हाँ चॉइस ऑफ रोड क्या सिग्निफाई करती है, तो भाई देखो too many things, two paths, toughness of a choice and decision in life और नन। तो देखिए यहाँ पे जो 16 का हमारा आंसर होगा, पहले ऑप्शन को हम पढ़ते हैं तब देखेंगे। टू मैनी थिंग्स, बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टू पाथ्स, दो रास्तों के बारे में, नहीं भैया बिल्कुल भी नहीं है। Toughness of a choice and decision in life, हाँ ये ठीक है, ये ठीक है। देखो टफनेस ऑफ अ चॉइस मतलब आप कोई भी सिलेक्शन कर रहे हैं, कोई भी आप किसी भी मतलब कोई निर्णय ले रहे हैं, तो टफनेस मतलब आप उस पर एकदम टफ हो जाइए, डिसीजन इन लाइफ, ठीक है, मतलब कोई भी निर्णय आप ले रहे हैं तो उसको सोच समझ के लीजिएगा, उस पर अड़े रहिएगा। तो भाई सी ही है इसका आंसर, डी तो वैसे भी नहीं होगा, नन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ गए हैं, why did the poet choose the second road. अब देखिए जो राइटर है ना, जो हमारा पोइट है, वो दूसरा रास्ता क्यों चुनते हैं, क्या वजह है, देखते हैं। Because it was well built, क्योंकि वो अच्छा बना हुआ था। भाई ऐसा है क्या, मेंशन कहीं पे कुछ भी नहीं है यार। बिकॉज इट वॉज ब्यूटीफुल, क्योंकि वो सुंदर था। यार सुंदर होने से मतलब थोड़ी ना है।
ठीक है, because it was not used by many people and was appealing to the poet, ये बात ठीक है क्योंकि ना उस रास्ते को बहुत ज़्यादा लोगों ने यूज नहीं किया है, and was appealing to the poet, और पोइट को लग रहा था कि मैं इसी पर जाऊँ, तो आंसर सी ठीक है, डी बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ठीक है, वेल बिल्ट, वेल बिल्ट कुछ नहीं है भाई। ठीक है, 18 का, अच्छा 17, हाँ तो 17 का होगा, अब 18 पे आएंगे। ठीक है भाई, 18 पे आ जाइए। What does the poet's decision of taking less travelled road signify? अब देखिए पोइट ने एक वो रास्ता चुना है जिस पर लोग बहुत कम चले हैं, तो उससे हमें क्या सिग्निफाई होता है, मतलब उससे हमें क्या पता लगता है, ठीक है, उसकी क्या वजह हमें पता लगती है या हमें ऐसा क्यों लगता है। Poets taking, uh, poets risk taking habit, arrogance of the poet, poets curiosity, poets negligence. तो देखो यार इसमें ना जो हमारा 18 है इसमें देखते हैं भाई, पोइट्स रिस्क टेकिंग हैबिट। अब कोई भी आप काम करने वाले हैं यार, कोई भी आप एक निर्णय लेने वाले हैं तो रिस्क तो है, मतलब हो सकता है कि ऐसा ना हो, तो देखो रिस्क तो लेना पड़ता है। ठीक है, एरोगेंस ऑफ द पोइट, क्या पोइट एरोगेंस है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है मेंशन उसमें। पोइट्स क्यूरियोसिटी, पोइट की जिज्ञासा, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। पोइट्स नेग्लिजेंस, ऐसा भी कुछ नहीं है। तो पोइट्स रिस्क टेकिंग हैबिट, देखो पोइट का मतलब है कि हम लोग कोई भी निर्णय लेते हैं ना तो हमें रिस्क तो लेना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि देखो आप रिस्क ले रहे हैं, आप कोई भी बड़ा काम कर रहे हैं, कोई भी आप सिलेक्शन कर रहे हैं, चॉइस कर रहे हैं, तो मतलब ये हुआ कि आप उस चीज़ को बहुत ध्यान से लेंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे, बहुत ध्यान से समझेंगे, तब जाके आप उस पर निर्णय लेंगे। और जब आपने निर्णय ले लिया है तो उस पर अड़े भी रहना है, उसको करना भी है। तो पोइट्स रिस्क टेकिंग हैबिट, या रिस्क लेंगे। अब देखो आप तैयारी कर रहे हैं, कितने मतलब आप एग्जाम्स के फॉर्म भरते हैं, ठीक है, पेपर देते हैं, देखो उसमें फीस जाती है हम लोगों की, सबकी फीस जाती है भाई, ठीक है ना। तो यार रिस्क ही है ये भी एक प्रकार से देखा जाए तो। हाँ रिस्क है तो फिर देखो एक ना एक दिन हम सफल होंगे तो you know very well भाई, फिर तो अपने सपने पूरे करेंगे। ठीक है, चलो अपने फैमिली वाले हैं लाइक that, बहुत सारी चीज़ें हैं, करेंगे उनको, सबके साथ में है वो। चलो भाई देखो आप यार मुझे ये भी बताना कि आपका जो ये MP ग्रेड का एग्ज़ाम हुआ है यार, मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताना आप कि आपके जो पेपर वन हुआ था, पेपर वन हुआ था आपके उसमें कितने मार्क्स आए थे, ठीक है। और आप ये भी बताना कि आप एमपी से हैं जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, आप एमपी से हैं या आप आउट ऑफ एमपी हैं, अपना स्टेट मेंशन करके बताना भाई कि आपके कितने मार्क्स आए थे। आपको दो काम करना है, अपना स्टेट मेंशन करना जैसे कि एमपी, देखो मैं अपनी बात करता हूँ तो भाई मैं एमपी से नहीं हूँ, मैं यूपी से हूँ, ठीक है। तो आप उसमें मेंशन करना यूपी ऐसे लिख के और अपना उसमें मार्क्स मेंशन करना कि कितने आपके आए थे। चलो, what does the words long I stood mean. अब देखो लॉन्ग I stood mean का मतलब क्या होता है, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, हमारे पास में ऑप्शन है पोइट्स डिलेमा, ठीक है, poet was in relaxing mood, poet was enjoying the nature, poet was thinking, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपके ना ये, अ, ऑप्शन नंबर ए और डी में भी दोनों में से हो सकते हैं, बट जो हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है ना वो ए होगा, ठीक है। पोइट्स डिलेमा, पोइट्स डिलेमा, वो डिलेमा में है, उलझन में है कि यार मैं कौन सा चुनूं कौन सा नहीं चुनूं, ऐसे करके। Poet was in relaxing mode ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, नेचर को एंजॉय भी कर रहे हैं बट वो यहाँ पे ऐसा मेंशन नहीं है ना कि वो नेचर को एंजॉय कर रहे हैं, वो तो अपने डिलेमा में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो आंसर ए ठीक है।
अब आ जाओ भाई, लास्ट है question number twenty. What is the dilemma of the poet? What is the dilemma of the poet? Poet की क्या डिलेमा है? Whether he will be able to come back to the second road और नॉट, ठीक है, whether he will get time for himself, whether he will be successful, whether he will be able to walk. तो देखो यहाँ पे ना भाई उसके डिलेमा क्या है, whether he will be able to come back to the second road और नॉट, मतलब कि वो दोबारा वापस दूसरे रोड, दूसरे रोड पर आ भी पाएगा या नहीं आ पाएगा। तो यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं, क्या वो दूसरे रास्ते पर आ भी पाएगा या नहीं पाएगा, ये आपका सही ऑप्शन है। Whether he will get time for himself, उससे अपने आप को टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। Will be successful, सफल होगा नहीं होगा, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। Will be able to walk, क्या वो चल भी पाएगा, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। तो ट्वेंटी का ए ठीक है। तो भाई देखो यार, हमने ना यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। हाँ अच्छी लगी है तो यार शेयर करना मत भूलिएगा भाई, देखो इतना ही मैं कहूँगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करना है और हाँ एक अच्छा सा कमेंट भी करना है जो मैंने आपको बताया है। चलिए भाई, thank you so much. एक वीडियो मैंने आपको मॉर्निंग में डाली थी और एक वीडियो मैं आपको कल ये सुबह मिल जाएगी आपको वीडियो, ठीक है। ठीक है, thank you, have a nice day. और आपको पीडीएफ भी भाई मिल जाएगी, ठीक है ना, ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी।